इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा आरपीएससी द्वारा आयोजित fso exam 2019 में जो हुआ था उस पेपर की कंप्लीट सॉल्यूशन की चर्चा इस वीडियो में करूंगा, जिससे आपको पता लग जाएगा कि fso exam में आरपीएससी किस लेवल के क्वेश्चन पूछते हैं। जैसा कि आप सबको पता है, टोटल 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का है और 150 नंबर का पेपर है। तो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दिया जाता है कि अगर अभी तक आपने हमारे fso exam की Playlist नहीं देखी है, जहां आपको राजस्थान और राष्ट्रीय स्तर की current affair monthly wise objective type में देखने को मिलेगी, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ Playlist का, आप जाके देख सकते हो। अब बात करता हूँ 2019 का जो पेपर हुआ था fso, उसकी कंप्लीट सॉल्यूशन के बारे में चर्चा करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो बात करता हूँ क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। पहला क्वेश्चन है, जेल का उदाहरण है। आपके पास चार ऑप्शन है, मैं ऑप्शन नहीं बोलूँगा, डायरेक्ट आंसर बोलूँगा ताकि कम समय में आप 150 क्वेश्चन सॉल्व कर सको। तो जेल का उदाहरण आपका आंसर हो जाएगा मक्खन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा बेमेल है, यानी कि आपके आमने सामने में से कौन सा युग्म है जो मेल नहीं खाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कोशिका झिल्ली एकल परत है, ये मेल नहीं खाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी सूक्ष्म जीव की वृद्धि के लिए वाटर एक्टिविटी का सीमांकन मान कितना होगा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा किसी भी सूक्ष्म जीव की वृद्धि के लिए वाटर एक्टिविटी का जो सीमांकन मान है वो आपका ए डब्ल्यू जीरो पॉइंट नौ एक से अधिक होगा। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एफ्लाटॉक्सिन उत्पन्न की जाती है, एफ्लाटॉक्सिन किस जाति द्वारा उत्पन्न की जाती है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एफ्लाटॉक्सिन आपके एस्परजिलस जाति द्वारा उत्पन्न की जाती है। चौथे का राइट आंसर हो जाएगा ए। 2019 के पेपर में आरपीएससी द्वारा एक क्वेश्चन है वो डिलीट किया गया था, वो कौन सा क्वेश्चन है उसकी भी चर्चा करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से बैक्टीरिया अल्फा टॉक्सिन बनाते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजिस जो बैक्टीरिया है वो आपके अल्फा टॉक्सिन बनाते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइट्रोजन के आकलन के लिए विधियां हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन के आकलन के लिए विधियां हैं, उन विधियों को कहते हैं ड्यूमा और कैल्डोल विधि। तो आपका एग्जाम ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ड्यूमा और कैल्डोल विधि किसके आकलन की विधियां हैं। ऑप्शन में आपको अलग-अलग दे दे और आपका आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आमतौर पर सोकराट किससे तैयार किया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पत्ता गोभी होती है उससे सोकराट तैयार किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूक्ष्मजीव खालिस्तान बियर और वाइन के निर्माण के लिए उत्तरदायी है और इनका किण्वित अंतिम उत्पाद है। तो इनका किण्वित अंतिम उत्पाद कौन सा होगा? एथेनॉल होगा, ये तो आपको पता है। अब ऑप्शन में पहले और तीसरे में आपका एथेनॉल है। अब आपको देखना है सूक्ष्म जीव का नाम, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सूक्ष्म जीव सैक्रोमाइसिस सेरेविसी बियर और वाइन के निर्माण के लिए उत्तरदायी है और इनका किण्वित अंतिम उत्पाद एथेनॉल है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका किण्वित कोजी द्वारा होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सोयाबीन का किण्वित है वो कोजी द्वारा होता है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण वायवीय ऑक्सीकरण से कितने जीटीपी प्राप्त होते हैं? जीटीपी यानी ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण वायवीय ऑक्सीकरण से आपके कितने जीटीपी प्राप्त होते हैं? दो जीटीपी प्राप्त होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। डेली आपको इसी तरह fso exam के लिए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और current affairs के क्वेश्चन मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, एगेरिक्स बाइस्पोरस क्या है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये एक खाद्य पदार्थ है। ग्यारहवें का right answer A. Next question, वसीय अम्ल ऑक्सीकृत होते हैं किसके ऑक्सीकरण द्वारा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अल्फा और बीटा ऑक्सीकरण द्वारा वसीय अम्ल है वो ऑक्सीकृत होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैप्टाफोल क्या है? कैप्टाफोल एक क्या है? तो आपका आंसर हो जाएगा फफूंदनाशी है कैप्टाफोल। तो राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित विटामिन में से कौन सा एक प्रतिरक्त स्रावी है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन के आपके एक प्रतिरक्त स्रावी है। चौदहवें का राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंजाइम की सामान्य क्रियाविधि क्या है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एंजाइम की सामान्य क्रियाविधि है कि यह सक्रियण ऊर्जा को कम कर कार्य करता है। तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में मिथाइल और इथाइल अल्कोहल का विसरण होता है किसके द्वारा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीकरण से मानव शरीर में मिथाइल व इथाइल अल्कोहल का विसरण होता है। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कच्चे अंडे के सफेद हिस्से के उपभोग निम्न में से किसकी कमी होती है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बायोटीन की कमी से कच्चे अंडे के सफेद हिस्से के उपभोग होते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्गीकरण की पांच जीव जगत पद्धति में से कौन सुमिलित नहीं है, कौन सम्मिलित नहीं है? तो आपके उसमें अवपंक कवक सम्मिलित है, जीवाणु सम्मिलित है, फाइकोमाइसिटीज सम्मिलित है, लेकिन विषाणु, वायरोइड्स और लाइकेन ये आपके सम्मिलित नहीं है। तो आपका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से आपका मिलान करना है और सही उत्तर का चयन करना है। आप देख सकते हो सूची फर्स्ट में कैल्शियम है तो इसका रक्त स्पंदन एकदम सही है। सोडियम का लिखा हुआ है अंतःकोशिकीय द्रव के बीच विद्युत संतुलन रखरखाव सही है। आयरन का लिखा हुआ है एनीमिया सही है। आयोडीन का लिखा हुआ है थायराइड हार्मोन का निर्माण, ये भी आपके सही है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकेंद्रिक के बारे में क्या सत्य नहीं है? तो इसमें आपके पास ऑप्शन क्या है कि प्राकेंद्रिक के बारे में क्या सत्य नहीं है। पहला बोल रहा है कि केंद्रिक झिल्ली तथा केंद्रिका अनुपस्थित रहती है, ये राइट है। माइटोकॉन्ड्रिया की उपस्थिति, ये रॉन्ग है। सत्रह एस राइबोसोम उपस्थित राइट है। साधारण एकल गुणसूत्र, ये भी राइट है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? क्या सत्य नहीं है? माइटोकॉन्ड्रिया की उपस्थिति सत्य नहीं है। बी से का आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कैट फिश का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कैट फिश होती है उसका वैज्ञानिक नाम होता है वेलेगो अट्टू। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा रक्त स्पंदन कारक हैगमैन फैक्टर कहलाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हैगमैन फैक्टर कहलाता है फैक्टर ट्वेल्व। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयोजी उत्तक का मिलान सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का सही उत्तर का आपका चयन करना है। क्वेश्चन नंबर है तेईसवां, इसमें आपको सही उत्तर का चयन करना है। पहले का दिया हुआ लचीले संयोजी उत्तक, तो इसमें आपका हो जाएगा वसा उत्तक। ए का क्या हो जाएगा? चौथा। ए का चौथा आपके दूसरे और तीसरे ऑप्शन में दिया हुआ है। दूसरा है सघन नियमित संयोजी उत्तक, तो ये आपके हो जाएगा किस तरह का? यह आपका हो जाएगा कंडराय स्नायु, यानी कि बी का पहला। ए का चौथा बी का पहला आप मिलान करके ही देख सकते हो। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, बाकी आगे चेक करने की भी जरूरत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि वसा श्वसन सबस्ट्रेट हो तो श्वसन गुणांक होगा, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वसा श्वसन अगर सबस्ट्रेट हो तो आपका जो श्वसन गुणांक है वो क्या होगा? एक से कम। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, थायरोक्सिन तथा ट्राई आयोडोथायरोनिन के अतिरिक्त थायराइड ग्रंथि स्रावित करती हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इसके अतिरिक्त कैल्सीटोनिन है वो स्रावित करती है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तक संवर्धन में कैलस क्या है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उत्तक संवर्धन में कैलस आपके एक असंगठित सक्रियता से विभाजित होने वाला कोशिका समूह है जिसे उत्तक संवर्धन में अनुरक्षित रखा जाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीटी जीव विष के बारे में क्या सत्य है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा निष्क्रिय परागजीवी विष पीड़क कीटों के आंत्र में क्षारीय पीएच के कारण सक्रिय रूप में परिवर्तित हो जाता है, ये राइट है। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आमाशय का प्रोटीन लय एंजाइम है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पेप्सिन एंजाइम है आमाशय का प्रोटीन लय एंजाइम। अट्ठाईसवें का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्मिक पोषण स्तर पर विषाक्त जो ना तो उपापचित होते हैं और ना ही उत्सर्जित होते हैं एवं भंडारित होकर सांद्रता में वृद्धि करते हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जैव आवर्धन। उनतीसवें का राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरणीय प्रदूषकों के निम्नीकरण में सूक्ष्म जीवों का उपयोग कहलाता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जैवोपचारण। सूक्ष्म जीवों का उपयोग कहलाता है जैवोपचारण। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित समंकों का माध्य, माध्यक और बहुलक या मैथ का क्वेश्चन हो गया, तो इसमें आपका आंसर क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आपका सबसे पहले जो माध्य वैल्यू पूछी है, वर्गांतरण दिया हुआ है, आवर्ती दी हुई है, तो माध्य आपका हो जाएगा पचपन पॉइंट पाँच तीन, आंसर हो जाएगा डी। उसके बाद माध्य का पूछा वो चौपन पॉइंट चार चार और बहुलक का हो जाएगा तिरपन पॉइंट जीरो आठ। इकतीसवें का राइट आंसर आपका हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित परजीवी प्राणियों में से किसके वाणिज्यिक उत्पादन के लिए लैक्टोफेरिन जीन का उपयोग किया गया? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गाय के लिए लैक्टोफेरिन जीन का उपयोग किया गया है। राइट आंसर हो जाएगा ए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और अगर आपने fso exam की Playlist नहीं देखी है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके देख सकते हो, जहां आपको current affairs देखने को मिलेगी राज्य की यानी कि राजस्थान की और राष्ट्रीय स्तर दोनों की। मांग और मूल्य के बीच में संबंध है, तो मांग और मूल्य के बीच में जो संबंध है वो आपके ऋणात्मक सहसंबंध है। तैंतीसवें का राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के जयपुर, अजमेर, टोंक और दौसा जिले किस कृषि जलवायु खंड के अंतर्गत आते हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान के जयपुर, अजमेर, टोंक और दौसा ये आपके अर्धशुष्क पूर्वी मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि वानिकी पद्धति जिसमें कृषि एवं वानिकी फसलें सम्मिलित है क्या कहलाती है? तो वो आपके कहलाएगी कृषि वन वृक्ष पद्धति। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से मूंगफली की झुमका प्रकार की किस्म कौन सी है? तो झुमका प्रकार की किस्म है गिरनार टू। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानक विचलन का सूत्र क्या है? मानक विचलन का सूत्र आपको बताना है। आपका राइट आंसर हो जाएगा सिग्मा बराबर root sigma x minus x bar का होल स्क्वायर अपॉन एन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आम में स्पंजी ऊतक से संवेदनशील किस्में हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अल्फांसो। अल्फांसो आम में स्पंजी ऊतक से संवेदनशील किस्में हैं। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्याज की कौन सी किस्म सफेद रंग के कंदों का उत्पादन देती है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भीमा सुब्रा प्याज की किस्म सफेद रंग के कंदों का उत्पादन देती है। उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्का रक्षक एक प्रमुख किस्म किसकी है? तो ये आपकी जो किस्म है वो टमाटर की है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी, पशुपालन डेयरी व मत्स्य पालन विभाग भारत सरकार के अनुसार भारत में वर्ष 2017-18 में दूध उत्पादन कितने मिलियन टन था? तो ये आपके उस टाइम की करंट अफेयर का क्वेश्चन है 17-18। तो इस बार ये 17-18 का तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन इसका आंसर आपको बता दिया जाता है 170 से 180 मिलियन टन। आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। करंट अफेयर आपके लास्ट की एक साल के अंदर अंदर की कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंत रागिनी किसकी किस्म है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पंत रागिनी आपकी मेथी की किस्म है। बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरसों के संबंध में परजीवी खरपतवार हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सरसों के संबंध में परजीवी खरपतवार है ओरोबैंकी। तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान प्रति व्यक्ति दूध उपलब्धता दूध उपलब्धता में भारत में कौन से स्थान पर है? यह 2017-18 के अकॉर्डिंग पूछा गया था, तब आपका आंसर था तीसरा, यानी कि right answer C. Next question, Bharat में दूध का सर्वाधिक उपयोग किस क्या बनाने के लिए किया जाता है? तो भारत में दूध का सर्वाधिक उपयोग तरल दूध के रूप में किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा सी। गाय का गर्भावधि कितने दिन का होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गाय का गर्भावधि है वो 280 से 285 दिन का होता है। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवजात बछड़े को खीस पिलाने की दर कितनी होती है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा नवजात बछड़े को खीस पिलाने की दर शारीरिक भार का 10 परसेंटेज होती है, यानी कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, साधारणतः मक्खन को किसमें पैक किया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा साधारणतः मक्खन होता है उसे पीवीपी पार्चमेंट पेपर में पैक किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त स्रावी सेप्टिसीमिया का प्रेरक कारक है। तो रक्त स्रावी सेप्टिसीमिया का प्रेरक कारक है पेस्टुरिला मल्टोशिडा। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस बगोल में इसबगोल में वजन के अनुसार भूसी और बीज का अनुपात कितना है? तो भूसी का अनुपात है 25 और बीज का है 75। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोक्ताओं के स्वास्थ्य पर लाभकारी प्रभाव डालने वाले जीवाणु को क्या कहा जाता है? तो उपभोक्ताओं के स्वास्थ्य पर लाभकारी प्रभाव डालने वाले जीवाणु को कहा जाता है प्रोबायोटिक। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम भारत का अधिनियम संसद में जारी करने का वर्ष तथा लागू करने का वर्ष कौन सा है? तो खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम भारत का अधिनियम संसद में जारी करने का जो वर्ष है वो 2006 है और लागू करने का वर्ष है 2011। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गलत तरीके से दवाई देने से होने वाले जानवरों में न्यूमोनिया को क्या कहा जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गलत तरीके से दवाई देने से होने वाले जानवरों में न्यूमोनिया को कहा जाता है ड्रेंचिंग न्यूमोनिया। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, फल भंडारण में निम्न में से किसका उपयोग इथाइनिल मार्जक के रूप में होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा फल भंडारण में पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग इथाइनिल मार्जक के रूप में होता है। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम 2006 में कितनी धाराएं हैं? तो भारतीय खाद्य सुरक्षा तथा मानक अधिनियम 2006 में आपकी धाराएं हैं 101। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कच्चाघात क्रीम में वसा की मात्रा कितनी होती है? तो इसमें वसा की मात्रा होती है वो आपके होती है 30 से 40 परसेंट। राइट आंसर हो जाएगा सी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। डेली आपको इसी तरह fso exam की प्रिपरेशन कराई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोजन में परिरक्षण हेतु कौन सा रसायन सर्वाधिक मिलाया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भोजन में परिरक्षण हेतु सोडियम बेंजोएट आपके सर्वाधिक रसायन मिलाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, तय मानकों के आधार पर फल पानक में कम से कम कितने फलों का रस होना चाहिए? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कम से कम 20 से 30 प्रतिशत फलों का रस होना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वार्षिक औद्योगिक सर्वेक्षण सर्वेक्षण 2016-17 के अनुसार किस राज्य में सबसे अधिक पंजीकृत और अनिगमित खाद्य प्रसंस्करण इकाइयाँ विद्यमान हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश राज्य। सी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल अम्लीय फलों की डिब्बाबंदी के लिए प्रयुक्त डिब्बों का प्रकार है। तो प्रयुक्त डिब्बों का प्रकार है आर इनेमल। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, फल और सब्जियों की कटी हुई सतह में प्रकिण्विक भूरापन आने का कारण क्या है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा फिनोल्स का ऑक्सीकरण। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2017-18 के अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा ताज़ी सब्जियां उगाई जाती है? तो वर्ष 2017-18 के अनुसार भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में सबसे ज़्यादा ताज़ी सब्जियां उगाई जाती हैं। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक क्लाइमैक्ट्रिक फल है जो 16 से 26 डिग्री सेल्सियस तथा मिट्टी की पीएच 6 से 7 पर ही पैदा होता है? तो आपका वो क्लाइमेट्रिक फल कौन सा हो जाएगा? अवोकेडो। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुर्गीकरण के पुरावशेष किस ताम्रपाषाण युगीन पुरास्थल से प्राप्त हुए हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बालाथल ताम्रपाषाण युगीन से प्राप्त हुए। अब आपके राजस्थान जीके के क्वेश्चन आने शुरू हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीनतम जुते हुए खेत के पुरातात्विक अवशेष किस सांस्कृतिक स्तर से प्राप्त हुए? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा प्राचीनतम जुते हुए खेत के पुरातात्विक अवशेष आपके प्राक हड़प्पा युगीन संस्कृति से प्राप्त हुए हैं। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शासक ने बूंदी में तारागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वर्षिन। शासक का नाम है वर्षिन, जिन्होंने बूंदी में तारागढ़ दुर्ग का निर्माण कराया है। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, युआंग चुआंग द्वारा उल्लेखित पोली येतालो के रूप में किस स्थान की पहचान की गई है? तो इसके रूप में आपके बैराट सभ्यता की पहचान की गई है। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एगमार्क अधिनियम 1937 किसके अंतर्गत आता है? तो एगमार्क अधिनियम 1937 है आपके विपणन और निरीक्षण निदेशालय के अंतर्गत आता है। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में डड्डीकर शैल कला पुरास्थल स्थित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अलवर जिले में। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजपूतों की विदेशी उत्पत्ति का मत सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? राजपूतों की विदेशी उत्पत्ति का मत सर्वप्रथम कर्नल टॉड द्वारा प्रतिपादित किया गया था। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका आरपीएससी द्वारा डिलीट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेखावटी के किसानों को अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करने हेतु भरतपुर के किस व्यक्ति ने प्रेरित किया था? तो भरतपुर के देशराज व्यक्ति ने प्रेरित किया था। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जगत सिंह काव्य के रचयिता कौन थे? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जगत सिंह काव्य के रचयिता थे रघुनाथ। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ही आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एक ही आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य किसानों को भारी लगान और अन्यायपूर्ण बेगार से मुक्त करवाना। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1903 और 1911 में आयोजित दिल्ली दरबार में राजस्थान के किस शासक ने भाग नहीं लिया था? तो खेतड़ी के शासक अजीत सिंह ने भाग लिया था, मेवाड़ के महाराणा सज्जन सिंह ने भाग लिया था, उदयपुर के महाराणा फतेह सिंह ने भाग नहीं लिया था और गंगा सिंह ने भाग लिया था। आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, जिन्होंने भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चूरू में सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना कब और किसने की? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चूरू में सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना स्वामी गोपाल दास ने 1907 में की थी। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत संघ में अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्थान के प्रथम शासक कौन थे? तो भारत संघ में अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्थान के प्रथम शासक थे बीकानेर के शार्दुल सिंह प्रथम। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोविंद गुरु के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो जो दूसरा दिया हुआ गोविंद गुरु का जन्म अठारह सौ अट्ठावन डूंगरपुर के पालपट्टा में हुआ था, ये आपका असत्य है। राइट आंसर हो जाएगा बी, बाकी सभी आपके सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुकनुद्दीन, शाहदीन, रशीद और काशिम किस चित्रकला शैली से संबंधित हैं? तो ये आपके बीकानेर शैली से संबंधित हैं। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिकुटाकृति का निन्यानवे बुर्ज वाला दुर्ग कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका कहाँ पर स्थित हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा जैसलमेर में। ए आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कछुआ राजवंश की प्रथम राजधानी कहाँ थी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कछुआ राजवंश की प्रथम राजधानी आपके दौसा में थी। Right answer A. Next question, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? तो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत थी मारवाड़ रियासत। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वामी दयानंद द्वारा किस वर्ष में उदयपुर में एक सामाजिक संस्था परोपकारिणी सभा की स्थापना की गई? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अठारह में उदयपुर में एक सामाजिक संस्था परोपकारिणी सभा की स्थापना की गई है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस लोक देवता की पत्नी सती नहीं हुई है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हड़बूजी की पत्नी सती नहीं हुई थी। राइट आंसर ए हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। एक बार फिर आपको बता दिया जाता है कि अगर अभी तक आपने fso exam की प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां आपको राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय current affairs देखने को मिलेगा, वो भी ऑब्जेक्टिव टाइप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्तौड़गढ़ का कुंभ स्वामी मंदिर किस लोक देवता को समर्पित है? तो चित्तौड़गढ़ का कुंभ स्वामी मंदिर आपके लोक देवता विष्णु को समर्पित है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेवाड़ी भाषा में योगसूत्र, भगवद गीता और सांख्यकारिकी ग्रंथों की रचना किसने की है? तो ये रचना की है चतुर सिंह ने। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य युगीन बौद्ध स्तूप के पुरावशेष कहाँ से प्राप्त हुए? मौर्य युगीन बौद्ध स्तूप के जो पुरावशेष हैं वो आपके बैराट से प्राप्त हुए हैं। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ आपके सलेमाबाद में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, धोलीदूब ग्राम किस संप्रदाय से संबंधित है? तो धोलीदूब ग्राम आपके लाल दासी संप्रदाय से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दामना आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो दामना आभूषण अंगुलियों में पहना जाने वाला एक आभूषण है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ख्याल के जयपुर घराने के प्रवर्तक कौन थे? तो ख्याल के जयपुर घराने के प्रवर्तक थे मनरंग। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जला गीत स्त्रियों द्वारा कब गाया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वर की बारात का डेरा देखने जाने पर जला गीत स्त्रियों द्वारा गाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सही सुमिलित करना है, एक साइड आपके साहित्यकार है, एक साइड रचनाकार है, आपको बताना है राइट कौन सा साहित्य और उसके रचनाकार में। तो सबसे पहले आपका लिखा हुआ दलपत विजय, तो सामने जो ऑप्शन दिए हुए साहित्य इनमें से खुमान रासो है उसके रचनाकार है दलपत विजय। सेकंड है नरपति नाला, तो बिसलदेव रासो के रचनाकार है नरपति नाला, बी का हो जाएगा चौथा। अब ए का दूसरा, बी का चौथा, आप इतना ही देख लो और कोई ऑप्शन ही नहीं है, सिर्फ और ऑप्शन बी है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। आप सुमिलित एग्जाम में इसी तरह से भी कर सकते हैं, जो आपको आता है वो सुमिलित करके ऑप्शन के अकॉर्डिंग देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, आउवा का कामेश्वर मंदिर किस काल की कला का प्रतिनिधित्व करता है? तो आउवा का कामेश्वर मंदिर गुर्जर प्रतिहार कालीन का प्रतिनिधित्व करता है। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोच्च शिखर है? अब जो ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें से आपका तारागढ़ है, ये सर्वोच्च शिखर है। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में अरावली का कौन सा भाग सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो राजस्थान में अरावली का दक्षिणी भाग सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है। राइट आंसर हो जाएगा सी। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। निम्न में से राजस्थान का कौन सा कृषि जलवायु प्रदेश सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ बी तथा फाइव कृषि जलवायु है वो आपके सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है। राइट आंसर हो जाएगा D. Next question, India state of forest report 2017 के अनुसार 2015 से 17 के बीच निम्न में से किस जिले के वनावरण में सर्वाधिक ऋणात्मक परिवर्तन हुआ है? तो ये तो आपके एग्जाम 2019 में हुआ था, इसलिए उस टाइम का पूछा गया था, लेकिन इस बार 2017 का नहीं पूछा जाएगा। आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रतापगढ़, बी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, झालावाड़ से बीकानेर की ओर सीधी रेखा में यात्रा करते हुए आप निम्न में से किस प्रकार के भौतिक स्वरूपों के क्रम का अवलोकन करेंगे? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा झालावाड़ से बीकानेर की ओर में आप हाड़ौती पठार, बनास बेसिन और मध्य अरावली। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौ नंबर का क्वेश्चन, टोटल आपके पेपर में डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, वही डेढ़ सौ क्वेश्चन की चर्चा कर रहा हूँ। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से कौन से जिलों के समूह में सबसे कम महिला साक्षरता अंकित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जालोर, सिरोही और जैसलमेर। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, सबसे कम महिला साक्षरता अंकित है 2011 की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में नए जल संवर्ग के चुनाव में निम्न में से किस मानदंड की सर्वाधिक महत्व दी जाती है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्षेत्र जिसमें पेयजल की विकट कमी हो। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वन विभाग राजस्थान ने गोडावन के अंडे सेने की कृत्रिम विधि हेतु निम्न में से किस संस्था से सहयोग करार किया था? ये उस टाइम की करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो आपका आंसर हो जाएगा wild life institute of India Dehradun. Right answer A. Next question, कृषि विभाग राजस्थान के मृदा वर्गीकरण के अनुसार रेवरीना मृदा है, ये कहाँ पाई जाती है? तो ये आपके गंगानगर में पाई जाती है। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य की नवीनतम वन नीति प्रचलन कब आई थी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 2010 में नवीनतम वन नीति प्रचलन में आई थी। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बनास नदी का उद्गम स्थल है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कुंभलगढ़ के नज़दीक खमनोर की पहाड़ियों से बनास नदी का उद्गम स्थल है। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है। एक साइड खनिज है और एक साइड आपके खनन क्षेत्र है। तो पहला दिया हुआ रॉक फॉस्फेट, तो इसका हो जाएगा डाफन कोटड़ा और फतेहगढ़। दूसरा दिया हुआ टंगस्टन, इसका आपका डेगाना हो जाएगा। मैंगनीज दिया हुआ, इसका आपका लीलवानी हो जाएगा। और डोलोमाइट पीछे बचा हुआ धरियावाद और खमेरा। यानी कि पहले का चौथा, दूसरे का चौथा, सॉरी पहले का दूसरा, दूसरे का चौथा, तीसरे का तीसरा, चौथे का पहला। राइट आंसर हो जाएगा A. Next question, next question जिले और एक साइड जिले हैं, आपको सुमिलित करना है। तो पहले दिया हुआ है उमेद सागर झील, ये आपके कहाँ पर स्थित है? तो उमेद सागर झील आपके भीलवाड़ा में स्थित है। नक्की झील कहाँ पर स्थित है? सिरोही में स्थित है। पिछोला झील आपके कहाँ पर स्थित है? उदयपुर में स्थित है। और तालाब सही आपके धौलपुर में। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? 107 का बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के सूती वस्त्र उद्योग से संबंधित नहीं है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रिलायंस कॉम्टेक्स उदयपुर सूती वस्त्र से संबंधित है। मेवाड़ टेक्सटाइल सूत्र वस्त्र से संबंधित है। एडवर्ड मिल्स ब्यावर ये भी सूती वस्त्र से संबंधित है, लेकिन बिड़ला कॉरपोरेशन चित्तौड़गढ़ है, ये आपके सूती वस्त्र से संबंधित नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा C. Next question, Mewar sugar mill कहाँ अवस्थित है? तो ये आपके भोपाल सागर में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा A. Next question, next question में भी आपके साइड उद्योग है और स्थान है, आपको बताना है, सुमिलित करना है, राइट आंसर कौन सा होगा। तो सबसे पहले आपका दिया हुआ ब्यावर आपका हो जाएगा वस्त्र के लिए, उसके बाद दिया हुआ भरतपुर आपका हो जाएगा सरसों के तेल के लिए, गंगानगर आपका चीनी के लिए हो जाएगा और केशवा नागुजर हो जाएगा कागज के लिए। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी समिति गरीबी से संबंधित नहीं है? अब गरीबी से संबंधित कौन सी नहीं है? रंगराजन तो गरीबी से संबंधित है, लकड़ावाला भी संबंधित है, तेंदुलकर भी संबंधित, लेकिन आर स्वामीनाथन समिति गरीबी से संबंधित नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवीन और नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा अनुमोदित राजस्थान की एक मेगा सोलर पावर परियोजना कहाँ स्थित है? तो ये आपके फतेहगढ़ में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा डी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार के खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के सहयोग से green tech mega food park ने अपनी इकाई कहाँ पर स्थापित की है? तो इन्होंने अपनी इकाई रूपनगढ़ अजमेर में इकाई स्थापित की है। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाथरा की पाल तथा मोरीजा बनोल क्षेत्र में खाने कहाँ स्थित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा नाथरा की पाल और मोरीजा बनोल क्षेत्र में खाने हैं वो लो ऐश की हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के द्वितीय परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ प्रस्तावित है? तो राजस्थान का द्वितीय परमाणु ऊर्जा संयंत्र है ये बांसवाड़ा में प्रस्तावित है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के पुलिस अधिकारी जिन्हें दक्षिण सूडान में शांति बनाए रखने के लिए संयुक्त राष्ट्र पदक द्वारा सम्मानित किया गया, तो वो आपका आंसर हो जाएगा कमल शेखावत। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा यह वितरण निगमों, प्रसारण निगम और उत्पादन निगम की सूत्रधारी कंपनी है। ये आपका राइट नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा D. Next question, Baytu Kansal Kapudi क्षेत्र किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये आपके तेल और गैस के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के पायल जांगिड़ को अमेरिका में Bill and Melinda Gates Foundation की तरफ से चेंज मेकर पुरस्कार मिला है। वह जहाँ की रहने वाली है, यानी कि पायल जांगिड़ राजस्थान में कहाँ की रहने वाली? तो ये आपके अलवर में हिंसला की रहने वाली। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, 2019 के टाइम का है। इस बार आपको मैं वापस बता देता हूँ, करंट अफेयर आप सिर्फ एक साल पुरानी तक ही देखें। Next question, F S S A I Bharat में खाद्य सुरक्षा की नियामक संस्था है। अक्टूबर 2019 में विश्व खाद्य दिवस के अवसर पर F S S A I ने कई नए कई नई पहल की है। निम्नलिखित में से कौन सी एक उसमें सम्मिलित नहीं थी? तो इसमें पहला खाद्य सुरक्षा मित्र योजना का शुभारंभ सम्मिलित थी। अपने फील्ड कर्मियों के उपकरणों को रखने के लिए एक स्मार्ट जैकेट जारी की गई थी, ये भी सही है। खरीदारी के लिए प्लास्टिक बैगों को प्रतिस्थापित करने हेतु पुनरुपयोगी कपड़े का थैला जारी किया गया, ये भी राइट है। चौथा है प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों की उपयोग अवधि बढ़ाने के लिए एक अमेरिकन कंपनी के साथ समझौता किया, ये आपका रॉन्ग है। डी आपका है सम्मिलित नहीं थी। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से उस युग्म का चयन कीजिए जिसके दोनों सदस्यों ने ईस्टर डफलो के साथ अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 121 का तीसरा, माइकल क्रेमर और Abhijit Banerjee. Right answer C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में विभिन्न श्रेणियों का तांबा पाया जाता है। राजस्थान की निम्नलिखित जगहों में से किस जगह समस्त श्रेणियों का तांबा सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मदन कुदान झुंझुनू का सर्वाधिक तांबा पाया जाता है मात्रा में। राइट आंसर हो जाएगा B. Next question, next question है, आबू पर्वत क्षेत्र मुख्यतः निर्मित है। तो आबू पर्वत क्षेत्र है वो आपके ग्रेनाइट से निर्मित है। राइट आंसर हो जाएगा A. Next question, Rajasthan high court के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जो अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश नियुक्त हुए, ये क्वेश्चन आप स्किप कर दीजिए क्योंकि करंट अफेयर का इस बार नहीं पूछा जाएगा। इस बार करंट अफेयर आपकी 2022-23 की पूछी जाएगी, ना कि 2019-18 की। नेक्स्ट क्वेश्चन, खनिज और उत्पादक जिले कौन कौन से हैं वो आपको सुमिलित करना है। सबसे पहले पूछा वुल्फ्रेमाइट, तो आपको बताना है वुल्फ्रेमाइट के लिए उत्पादक जिला कौन सा है, तो आपका आंसर हो जाएगा नागौर। दूसरा है बेरिलियम, बेरिलियम का आपका उदयपुर हो जाएगा, मैंगनीज का बांसवाड़ा हो जाएगा और बेंटोनाइट के लिए आपका हो जाएगा बाड़मेर। तो 125 का आपका आंसर हो जाएगा बी, चौथा तीसरा दूसरा पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन, योकोहामा जापान में एफ ए ओ का क्या है? तो योकोहामा जापान में एफ ए ओ का क्या है? तो आपका आंसर हो जाएगा संपर्क कार्यालय है। Right answer D. Next question, Abiy Ahmed Ali के बारे में निम्नलिखित में से कथनों को पढ़े और सही उत्तर कूट को चुने। पहला है वो इथोपिया के राष्ट्रपति हैं, उन्हें पूर्व में एक सैन्य अधिकारी के रूप में, यह भी आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है, आप स्किप कर सकते हो क्योंकि करंट अफेयर 2019 की तो आने में रही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रधानमंत्री और अमेरिका के राष्ट्रपति सितंबर 2019 में किस स्थान पर मिले? ये भी क्वेश्चन करंट अफेयर का है, स्किप कर दो, वैसे आंसर बता देता हूँ, अमेरिका आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 21 अक्टूबर 2019 किस राज्य या जिन राज्यों के विधानसभा के मतदान की दिनांक थी, ये भी आप स्किप कर दीजिए, करंट अफेयर का क्वेश्चन है जो कि आपके इस बार की पूछी जाएगी, 2019 की नहीं पूछी जाएगी। एनसीईआरटी ने विद्यालय प्रधानों और शिक्षकों के समग्र प्रगति के लिए राष्ट्रीय स्तर पर एक कार्यक्रम बनाया है, इस कार्यक्रम का संक्षिप्त नाम क्या है? तो इस कार्यक्रम का निष्ठा संक्षिप्त नाम है। राइट आंसर हो जाएगा सी। ये भी आपके उस टाइम की करंट का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है, भारतीय प्रधानमंत्री की 17 और 18 अगस्त 2019 को किस देश की यात्रा के दौरान उस देश में रुपे कार्ड का शुभारंभ हुआ था? तो आपका आंसर था भूटान। नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 सितंबर 2019 को ग्वालियर में भारतीय वायुसेना का एक विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, वो विमान कौन सा था? तो विमान आपका था मिग 21। आपका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस शहर को पहचानिए जहां राजस्थान सरकार द्वारा भारत का सबसे बड़ा business incubator Bhamashah techno hub स्थापित किया गया। ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन, आपका आंसर हो जाएगा जयपुर। करंट अफेयर के क्वेश्चन सिर्फ आपको मैं डायरेक्ट आंसर बता के जल्दी जल्दी स्किप करा। जुलाई 2019 में ऑपरेशन सुदर्शन शुरू किया था किसने? तो ऑपरेशन सुदर्शन सीमा सुरक्षा बल द्वारा ही शुरू किया जाता है, चाहे वो तब का पूछ ले चाहे अभी भी पूछ ले, आंसर तो सीमा सुरक्षा बल ही रहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के निम्नलिखित खिलाड़ियों में से कौन निशानेबाजी से संबंधित नहीं? इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा यशा सिन्हा आपके हैं, निशानेबाजी से संबंधित नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा सी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि और प्रसंस्करण खाद्य उत्पाद निर्यात विकास अधिनियम संसद द्वारा दिसंबर उन्नीस सौ पचासी में पारित होने के बाद सबसे पहले लागू हुआ था, वह तिथि कौन सी है? तो वह तिथि आपके है तेरह फरवरी उन्नीस सौ छियासी। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीस हालमार्क को भारतीय मानक के रूप में जिनके लिए उपयोग में लाया जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा स्वर्ण और रजत उत्पाद के लिए उपयोग में लाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान जेल महानिदेशक, ये भी स्किप कीजिए। चंद्रयान टू को कब लॉन्च किया गया था? तो चंद्रयान टू को कब लॉन्च किया गया था? आपका आंसर हो जाएगा बाईस जुलाई 2019 सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। राइट आंसर ए हो जाएगा। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, भले ही उस टाइम का करंट का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध का पीएच मान कितना होता है? तो दूध का पीएच मान आपका 6.8 होता है। राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसिटिक अम्ल का पी के ए मान कितना है? एसिटिक अम्ल का पी के ए मान है चार पॉइंट सात छः। राइट आंसर हो जाएगा ए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ अंठानवे के पर के डब्ल्यू का मान, ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको बता देता हूँ, एक इंटू दस की घात माइनस चौदह एम स्क्वायर है। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय कोटि अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई कितनी है? तो उसकी इकाई है mole inverse litre second inverse, यानी कि litre upon mole into second भी आप बोल सकते हो। Next question, C L F three की आणविक ज्यामिति कैसी है? तो इसकी आणविक ज्यामिति टी आकृति की होती है। राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अभिक्रिया मुख्य उत्पाद है, इसमें से आपका जो मुख्य उत्पाद है वो कौन सा बनेगा? आप अभिक्रिया देख सकते हो और इसमें आपका जो मुख्य उत्पाद बनेगा R C H two O H बनेगा। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपयुक्त अभिक्रिया का क्या नाम दिया जाएगा? आपके सामने देख सकते हो आप अभिक्रिया, इसका नाम क्या दिया जाएगा? राइमर टीमान अभिक्रिया। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैमेक्सिन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो गैमेक्सिन का रासायनिक सूत्र है C six H six C L six. Right answer हो जाएगा D. Next question, next question में भी आपको मुख्य उत्पाद बताना है, यह अभिक्रिया करके मुख्य उत्पाद क्या बनाएगा? तो एन हाइड्राइड। राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, टिल्डेन अभिकर्मक क्या होता है? टिल्डेन अभिकर्मक आपके नाइट्रोसिल क्लोराइड होता है। राइट आंसर हो जाएगा A. And last question, pinacol की रासायनिक संरचना कौन सी है? तो आप देख सकते हो इनमें से ऑप्शन में से पिनेकॉल की जो रासायनिक संरचना है वो आपके ये है सी एच थ्री सी ऊपर C H three O H C C H three O H और सी एच थ्री। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी। तो ये थी आपके F S O exam R P S C द्वारा आयोजित कराए गए 2019 के पेपर की कंप्लीट सॉल्यूशन। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और अगर अभी तक आपने एफ एस ओ एग्जाम की प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां आपको राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय की करंट अफेयर ऑब्जेक्टिव टाइप में मंथली वाइज देखने को मिलेगी।